नमस्कार, खास मुलाकात में आप सभी का स्वागत है। साल 2016-17 का बजट अब से कुछ ही दिनों में देश के समक्ष रखा जाना है और देश की आमदनी कहां से होती है उसकी सबसे बड़ी जो जिम्मेदारी है वो होती है राजस्व विभाग की। और आज बजट की पूरी रूपरेखा पर चर्चा करने के लिए बहुत ही खास मेहमान हमारे साथ डी के स्टूडियो में हैं। हमारे साथ हैं Dr.Hasmukh Adhia, जो कि राजस्व सचिव हैं भारत सरकार के। बहुत बहुत शुक्रिया सर वक्त निकालने के लिए। आ, सर, जो सबसे बड़ा सवाल यही है कि अभी जो करीब 18-19 लाख करोड़ का बजट है, उसमें देश की आमदनी कहाँ से आती है उसकी जिम्मेदारी आपके कंधों पर है। इस बार का जो लक्ष्य रखा गया है करीब साढ़े चौदह लाख करोड़ रुपए का, उसको लेकर के भी वर्तमान स्थिति है क्या? उसके बाद फिर मैं इस साल के सवाल पे आता हूँ।
देखिए, ऐसा है कि <clears throat> इस साल का जो लक्ष्य है साढ़े चार चौदह लाख करोड़, उसमें से करीब आठ लाख करोड़ हमारा डायरेक्ट टैक्सेस से आता है, साढ़े छः लाख करोड़ इनडायरेक्ट टैक्सेस से आ रहा है। जो डायरेक्ट टैक्सेस है उसमें भी दो पार्ट है। आप जैसे जानते हैं कि कंपनियों से जो tax लेते हैं उसमें से करीब 59 परसेंट सिक्सटी परसेंट कंपनियों का tax आ रहा है और बाकी 40 परसेंट पर्सनल इनकम tax से आ रहा है।
हम्म, जी।
जहाँ तक इनडायरेक्ट tax का सवाल है, मैंने कहा जैसे कि छः लाख करोड़, साढ़े छः लाख करोड़ का हमारा जो टारगेट है, आठ लाख करोड़ डायरेक्ट tax, साढ़े छः लाख करोड़ इनडायरेक्ट tax. तो उसमें तीन चीज़ें, central excise, service tax and custom duty.
हम्म। जी।
जब हमने बजट बनाया तब तो उसका करीब करीब one third, one third, one third ही आ रहा था, लेकिन इस साल का जो ट्रेंड दिख रहा है उससे लग रहा है कि एक्साइज में करीब फोर्टी परसेंट होगा, थर्टी नाइन परसेंट, और सर्विस tax में ट्वेंटी नाइन परसेंट होगा और कस्टम में करीब थर्टी वन परसेंट होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
So there is going to be a change in the composition now this year.
ji. हम्म। तो ये ट्रेंड क्या दिखाता है सर? ये जो बदलाव आपने देखा है tax कलेक्शन में, या ये क्या अर्थव्यवस्था की कोई दिशा बताता है हमें?
ये जो हमारा tax स्ट्रक्चर इनडायरेक्ट tax का है वो थोड़ा सा काफ़ी स्क्यूड है।
हम्म। हम्म।
हमारा कस्टम एंड एक्साइज में पर्टिकुलरली सो, कस्टम में एंड एक्साइज में दोनों में, खास करके एक्साइज में जो हमारी टॉप टेन revenue अर्निंग आइटम्स है जिसके ऊपर हम सबसे ज़्यादा एक्साइज लगाते हैं, उसमें से करीब करीब हमारा 75 परसेंट revenue वो दस आइटम से आता है।
अच्छा।
So that means it is a very skewed kind of a revenue model that we have.
Hmm.
Similarly in customs also we have got about top ten item जो कस्टम की है, जैसे कि सोना है, सोना से सबसे ज़्यादा इंपोर्ट ड्यूटी आ रही है, तो वो टॉप टेन आइटम में से करीब करीब सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा हमारा कस्टम में भी दस आइटम में से ही आ रहा है।
hmm. हम्म।
सो ये जो हमारा पूरा स्ट्रक्चर है वो थोड़ा सा स्क्यूड है। प्लस इस साल आप जैसे जानते हैं कि क्रूड ऑयल के प्राइस को घटने से जो हमें एक थोड़ा सा स्पेस मिल गया टैक्सेशन बढ़ाने का, वो बढ़ाने के वजह से हमारा एक्साइज ड्यूटी में थोड़ा ज़्यादा बढ़ोतरी हो गई है, लेकिन बाकी सब tax में कंपेरेटिवली परसेंटेज वाइज उनका जो वेट है वो रिड्यूस हो गया है।
हम्म। हम्म।
तो सर अब आपको लगता है कि जो लक्ष्य आपने निर्धारित किया है इस साल के लिए वो आप कंफर्टेबली पूरा कर पाएंगे और जो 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 विभिन्न अलग अलग जो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट tax के जो लक्ष्य हैं वो भी आप प्राप्त कर पाएंगे?
देखिए, अभी तक जो हमें जनवरी तक का जो फिगर मिला है उसके हिसाब से डायरेक्ट tax का हमारा जो एनुअल टारगेट है उसके सामने करीब करीब 65 परसेंट tax कलेक्शन आ चुका है जनवरी तक।
हम्म
In case of indirect tax we have already got पूरे साल का जो लक्ष्यांक था, टारगेट था, उसका 88 परसेंट tax आ चुका है।
हम्म
सो, हमारा ये अंदाज़ है कि कुल मिला के डायरेक्ट और इनडायरेक्ट में कुल मिला के तो कंट्री का लक्ष्य पूरा हो जाएगा, ऐसा हमारा अंदाज है।
ठीक है। हम्म
लेकिन डायरेक्ट tax में थोड़ी शॉर्टफॉल होगी करीब चालीस एक हज़ार करोड़ की, और इनडायरेक्ट tax जो है उसमें उतनी ही बढ़ोतरी होगी।
हम्म
तो कुल मिला के हमारा जो साढ़े चौदह लाख करोड़ का जो लक्ष्य है वो हम उम्मीद करते हैं कि वो पूरा हो जाएगा।
हम्म। सर भारत के लिए ये कहा जाता है कि 130 करोड़ की जनसंख्या में बहुत सारे कम लोग हैं जो tax अदा करते हैं, जिसको हम tax बेस कहते हैं, और बहुत सारे इकोनॉमिस्ट और जो एक्सपर्ट्स हैं वो भी कहते हैं कि जब तक आप tax बेस को बढ़ाएंगे नहीं तब तक आपका कलेक्शन जो है वो हमेशा एक चैलेंज रहेगा सरकार के सामने। tax बेस को बढ़ाने के लिए क्या आप कुछ सोच रहे हैं?
देखिए, बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। एक तरफ से हमारे पास बार बार ये डिमांड आ रही है कि जो इनकम tax के स्लैब है उसको बढ़ाते रहना चाहिए, वो बार बार एक डिमांड आ रही है। और उसके साथ साथ ये भी डिमांड आ रही है कि भाई आप tax बेस को बढ़ाइए।
हम्म
अब हर बार अगर हम ऐसे करते जाए कि tax का जो स्लैब है उसको बढ़ाते जाए तो हर बार उसके tax नेट के दायरे में जो लोग हैं उसकी संख्या में कमी हो जाती है।
हम्म
लेकिन ये ये तो ठीक है, एक बात हुई, बट दूसरी वजह ये भी है कि इंडिया में काफ़ी लोग ऐसे हैं जो कि एग्रीकल्चर में है, कुछ लोग बीपीएल में आते हैं, बिलो पॉवर्टी लाइन में आते हैं, कुछ लोग एकदम छोटे व्यवसायी है। तो ऐसे लोगों तो हमारी जो अभी की जो एग्जम्पशन लिमिट है ढाई लाख, वो ढाई लाख के दायरे में आते नहीं है।
हम्म हम्म
लोगों की इनकम इतनी होती नहीं है कि ढाई लाख हो।
जी।
बट फिर भी आपको ये जान के खुशी होगी कि पिछले कुछ सालों में जो ट्रेंड बढ़ रहा है, इसका जो tax बेस जो बढ़ रहा है, उसके कुछ आंकड़े मैं आपको दूं।
हम्म
अभी आज की तारीख में कुल मिला के करीब साढ़े तीन चार करोड़ लोग tax का रिटर्न फाइल करते हैं, तो उतने लोग तो tax के दायरे में आ गए।
ठीक है। जी।
उसके अलावा जो टीडीएस का हमने प्रोविज़न किया है, वो टीडीएस के माध्यम से भी करीब ऐसे एक करोड़ पचासी लाख लोग ऐसे हैं जिनका टीडीएस कट गया है लेकिन जिन्होंने रिटर्न फाइल नहीं किए।
हम्म हम्म हम्म
तो एक तरह से आप देखें तो कुछ tax नेट में वो भी आ गए, जो टीडीएस जिनका पाँच परसेंट टीडीएस कटा है, दस परसेंट कटा है, तो उनका कुछ कंट्रीब्यूशन तो हमको मिल गया।
हम्म। जी।
अब किसी भी वजह से वो tax रिटर्न फाइल करने नहीं आए, क्योंकि उनको लगता होगा कि भाई ठीक है इन्होंने काट लिया उतना तो ठीक है, पर अगर मैं रिटर्न फाइल करने जाऊंगा तो मेरी और आमदनी गिनी जाएगी।
जी।
तो सरकार ने ये टीडीएस का प्रोविज़न के माध्यम से भी tax नेट को वाइडन करने की कोशिश की है, उसके अच्छे परिणाम मिल रहे हैं। दोनों मिला के मैं ये कह सकता हूँ कि आज की तारीख में करीब करीब छः करोड़ लोग जो ऐसे हैं जो कि tax पे कर रहे हैं, इनकम tax पे कर रहे हैं, जो कि बहुत अच्छी संख्या है।
हम्म।
और इस संख्या जो है ये पिछले मैं कहूँगा कि तीन साल पहले का आंकड़ा देखिए और आज का आंकड़ा देखिए तो उसमें बहुत बड़ा अंतर है। मैं समझता हूँ तीन साल पहले शायद ये तीन करोड़ के आसपास ही ये फिगर था, और आज income tax filers plus TDS deductors की संख्या दोनों मिला के करीब छः करोड़ के करीब हो गई, जो कि एक अच्छी खबर है।
हाँ, तीन साढ़े, जी। सर, पिछले बजट में वित्त मंत्री ने स्पष्ट कहा था कि जो tax एग्जम्पशन है, जो कि हम रियायतें देते हैं tax में, उसमें उसको अब धीरे धीरे वापस लिया जाएगा और जो कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर है टैक्सेशन का उसको 30 परसेंट से अगले पाँच साल में घटा के 25 परसेंट तक लिया जाएगा। लेकिन इस बार भी आपको सर एग्जम्पशंस के लिए बहुत सारी सिफारिशें मिल रही होंगी, आप कैसे बैलेंस आउट करेंगे उन सिफारिशों को और ये जो एग्जम्पशन वापस लेना है उसका वायदा जो वित्त मंत्री ने किया था?
देखिए, ये जो tax एग्जम्पशन दिया जाता है अलग अलग वर्ग को, कभी किसी बैकवर्ड एरिया के लिए एग्जम्पशन दिया जाता है, कभी किसी अच्छे काम जैसे कि इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए कोई tax एग्जम्पशन दिया जाता है, कभी कोई दूसरे पर्पस के लिए दिया जाता है एग्जम्पशन। तो एग्जम्पशन का ऑब्जेक्टिव तो बड़ा नोबल होता है, लेकिन इसकी कुछ डिस्टोर्शनरी इफेक्ट होती है।
हम्म जी।
एक तो डिस्टोर्शनरी इफेक्ट ये होती है कि एक इनिक्विटी हो जाती है। एक नया यूनिट आता है जिसको सरकार ने कोई tax एग्जम्पशन दिया और एक पुराना यूनिट है जिसको कोई tax का एग्जम्पशन नहीं मिल रहा है, तो दोनों के बीच में असमानता हो जाती है, दोनों की लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं रहती है, कॉम्पिटिटिवनेस में दोनों में फ़र्क पड़ जाता है, तो इसका कुछ डिस्टोर्शनरी इफेक्ट भी है।
जी, तो लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिलती है। हम्म
तो सवाल ये है कि it may be desirable from the purpose point of view, लेकिन tax की पूरी सिस्टम को वो डिस्टोर्ट करते हैं।
हम्म
आज की तारीख में हमारा, जैसे मैंने लक्ष्यांक दिया ना आपको, साढ़े चौदह लाख करोड़ का tax आ रहा है, उसके सामने करीब एक लाख करोड़ का tax हमको फोरगो करना पड़ता है डायरेक्ट tax में, डायरेक्ट tax में, इनकम tax का।
जी जी। Revenue फॉरगॉन जिसे बोलते हैं।
उसमें से करीब सिक्सटी थाउजेंड करोड़ का tax कंपनियों को, कंपनियों की फेवर में हमको एग्जेम्प्ट करना पड़ता है, और फोर्टी थाउजेंड करोड़ जो कि पर्सनल इनकम tax में भी हम जो छूट देते हैं, रियायतें देते हैं एटीसी का वगैरह, तो उसमें भी हमारा फोर्टी थाउजेंड करोड़ का चला जाता है।
हम्म जी जी।
और इनडायरेक्ट tax में भी जो हम रियायतें देते हैं, जैसे एक्साइज में से एग्जाम्पशन दिया, सीवीडी से एग्जाम्पशन दिया, एक्सपोर्ट एक्सपोर्ट ओरिएंटेड यूनिट को दिया, एसईजेड वाले यूनिट को दिया, वो सब मिला के भी करीब करीब एक लाख करोड़ तो उसमें भी हमारा चला जाता है।
अच्छा।
जो तो कुल मिला के दो लाख करोड़ का सरकार के लिए जो नुकसान, इन ए वे नुकसान होता है, जो revenue फॉरगोन के रूप में जो है, तो उसके कारण सरकार को जो tax का रेट है वो ऊंचा रखना पड़ता है।
जी।
तो हमारा कॉरपोरेट tax, इनकम tax का जो रेट है वो करीब करीब 33 परसेंट आता है, 30 परसेंट प्लस सरचार्ज और सेस मिला के।
हम्म हम्म। हम्म
अब आप इफेक्टिव रेट देखेंगे, क्योंकि कुछ कुछ कंपनियों को तो एग्जेम्पशन मिल जाता है, तो बड़ी कंपनियां जो है उनको तो बिल्कुल फ़ायदा है।
हम्म।
तो बड़ी कंपनियों जो 500 करोड़ से ऊपर प्रॉफिट करती है उनका इफेक्टिव tax रेट तो 22 परसेंट ही आ रहा है, और एवरेज जो इनकम tax का रेट आ रहा है कॉर्पोरेट इनकम tax का इफेक्टिव रेट वो करीब 25-26 परसेंट ही है।
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म।
सो ऐसा नहीं है कि 33 परसेंट हमारा जो कार्ड रेट है, जो हमारा पब्लिश्ड रेट है, उतना ही tax सब लोग भरते हैं।
ठीक है। हम्म।
एग्जम्पशन की वजह से सब कंपनियां ये सब tax जो बेनिफिट है उसको अवेल करके अपना इफेक्टिव tax रेट को उतना ही रखती है।
tax सिस्टम है उसको सरल बनाने की कोशिश पूरे साल भर के दौरान सरकार ने की है। क्या हम ये माना जाए कि आगे जाते हुए भी ये पूरी जो प्रक्रिया है, ये जो पूरी व्यवस्था है, उसको और सिंप्लीफाई किया जाएगा tax पेयर्स के लिए?
देखिए, आपने जो बात कही ना कि लोगों को tax पे करने में कोई दिक्कत नहीं है, लोग जो परेशान हैं तो वो इसलिए है कि भाई tax का रिटर्न फाइल करने के बाद नंबर वन हमें कोई जवाब ना मिले, नंबर टू उसका एक्नॉलेजमेंट नहीं मिले, नंबर थ्री उसके बाद हमको अननेसेसरी इनकम tax ऑफिस में बुलाया जाए और फिर दो चार क्वेरी किया जाए, तो वो चीज़ से लोग उन उन चीज़ों को लोग पसंद नहीं करते।
हम्म हम्म।
अब हमने सबसे पहले तो ये किया है कि एक IT का, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का भरपूर उपयोग इनकम tax डिपार्टमेंट में किया है।
इस्तेमाल किया है।
हमने ये मैंडेटरी कर दिया है अब करीब करीब हर वर्ग के लोगों के लिए, एक्सेप्ट सीनियर सिटीजन कैटेगरी, वैसे लोगों को हमने मुक्त किया है। बाकी सबके लिए अब इनकम tax का रिटर्न ऑनलाइन फाइल करना ज़रूरी है।
ऑनलाइन फ़ाइल करना। जी।
और मुझे ये बताते हुए खुशी है कि इस साल के जितने भी रिटर्न आए उसमें से करीब 90 परसेंट रिटर्न तो ऑनलाइन ही आए।
अच्छा।
और उसमें से भी ऑनलाइन रिटर्न आने की प्रक्रिया में सुविधा ये हो जाती है कि हम इसको मशीन के द्वारा ही प्रोसेस करते हैं और मशीन के द्वारा ही रिफंड चला जाता है।
हम्म हम्म। जी।
तो इस बार के मैं कुछ आंकड़े दूँ कि इस साल अभी तक, मतलब थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक के आंकड़े हैं, in a matter of nine months income tax department has process 3.27 returns जो इस साल के फाइल हुए, 3.27 assessments फाइनलाइज किए जो मशीन के माध्यम से हुए, उसमें से 1.81 करोड़ लोगों को रिफंड चला गया।
हम्म। हम्म। hmm. Crores 3.27 crores. जी जी जी। हम्म अच्छा।
और उसमें से भी 1.31 करोड़ लोगों को 30 दिन के अंदर within 30 days of their filing the return उनको रिफंड मिल गया। ये फ़ायदा है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का उपयोग करने का। अगर ऐसी ही प्रक्रिया बनाने की हम कोशिश करें तो किसी को भी tax पे करने में दिक्कत नहीं है।
हम्म।
हर आदमी tax पे करना चाहेगा। एक चीज़ मैं और भी बता दूं, लोग कह रहे हैं कि इनकम tax डिपार्टमेंट बहुत हैरेसमेंट करते हैं, लेकिन हमारा टोटल जो रिटर्न फाइल होते हैं उसमें से एक परसेंट से भी कम, तीन लाख या चार लाख रिटर्न ही स्क्रूटिनी में आते हैं।
हम्म हम्म। अच्छा।
और उन स्क्रूटिनी वाले तीन लाख या चार लाख केस एक परसेंट से भी कम है, उन केसों में ही हम असेसमेंट ऑफिसर लोगों को नोटिस भेजते हैं और वो भी जनरली बड़े केसेस होते हैं, तो उनको नोटिस भेज के बाकी उसका स्क्रूटिनी होता है।
हम्म। हम्म।
बाकी जो 99% पीपल उनका केस कभी भी स्क्रूटिनी में नहीं लेते और उनको तो ऑटोमेटिक उनका जो कैलकुलेशन है वो हम लोग एक्सेप्ट कर लेते हैं, एक्सेप्ट करके उनको तुरंत रिफंड चला जाता है।
हम्म। हम्म। लेकिन सर जो ऑनेस्ट tax पेयर्स है वो ये भी जानना चाहता है आपके ज़रिए कि क्या जो विलफुल डिफ़ॉल्टर्स हैं, जो जानबूझ करके मान लीजिए स्टॉप फाइलर्स हो गए हैं या नॉन फाइलर्स हो गए हैं, उनके बारे में क्या डिपार्टमेंट को पता है और क्या उनके खिलाफ कोई कार्रवाई की जाती है? जो लोग tax जिनको बड़ी संख्या में देना चाहिए वो देते नहीं है और जो ईमानदार tax पेयर है वो बेचारा मारा जाता है।
वो बात सही है। हमने, आपने सुना होगा कि हमने जो पर्सनल अकाउंट नंबर, पान नंबर जो कंपलसरी करने की अभी जो नोटिफिकेशन निकाली है, तो ये पान नंबर देने से हमको ये फ़ायदा हो जाता है।
हम्म हम्म हम्म। जी, नई गाइडलाइंस जो हैं जारी।
पान नंबर के साथ एक और चीज़ जुड़ा हुआ है, एक होता है ए I R reporting, जो banks, financial institutions, registrars of states, ये सबको हमको देना पड़ता है, एनुअल इंफॉर्मेशन रिपोर्ट जो कि हमको देना पड़ता है।
हम्म। जी, एनुअल इंफॉर्मेशन रिपोर्ट जो देते हैं।
तो उससे हमको अब पता है, डेटा माइनिंग अगर हम करें तो हमको पता है कि किस आदमी ने कितने ट्रांजैक्शन किए, उनके नाम पे कितनी डिपॉजिट्स है बैंक की, उसमें से कितना इंटरेस्ट कटा है, ये सब चीज़ हम डेटा माइनिंग के माध्यम से जान लेते हैं।
हम्म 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 हम्म
और फिर हम और कुछ नहीं करते, हम उसको हैरेस नहीं करते।
हम्म
हमारी सिस्टम से एक चिट्ठी चली जाती है उनको कि भाई हमने हम हमारे रिकॉर्ड के मुताबिक आपने एक घर खरीदा है इस तारीख को, जिसमें आपने दिखाया है कि आपने पचास लाख रुपए का घर खरीदा है।
हम्म हम्म हम्म
अब इसके बारे में आपने अपने इनकम tax रिटर्न में कोई जिक्र नहीं किया है, तो आप अपना ज़रा इनकम का सोर्सेज वगैरह बता दीजिए।
जी। हम्म।
वो ईमेल से ही चला जाता है, हम इसके लिए कोई अलग से प्रक्रिया नहीं करते। तो इस तरह का एक सिस्टम बनाया जिसको हम कहते हैं नॉन फाइलर्स मॉनिटरिंग सिस्टम।
जी।
ये मॉनिटरिंग सिस्टम के माध्यम से बहुत सारे नोटिस गए हुए ईमेल से, लोगों से जवाब आ जाते, उसका समाधान हो जाता है।
हम्म। हम्म।
तो हम चाहेंगे कि जितना हो सके उतना ईमेल और एसएमएस और एप्लीकेशन का उपयोग करके इतनी छोटी छोटी जितनी भी क्वेरी है वो हम tax पेयर से जान ले, उसका जवाब जान ले और उसको वहीं निपटारा कर दे। लेकिन इस ये जो सिस्टम बनाई है हमने IT system, उसके माध्यम से हमको वाइडनिंग ऑफ tax नेट में भी एक फ़ायदा हो गया है।
मदद मिलती है।
प्लस लोग अपनी इनकम को छुपा नहीं पा रहे।
हम्म। सर, एक चीज़ और भी आपसे समझना चाहेंगे कि जो आपने ये बात की कि चूँकि थोड़े से लॉज कॉम्प्लेक्स हैं, बहुत सारे जो केसेस हैं वो ट्राइब्यूनल्स में चले जाते हैं। हम आप क्या आप आंकड़ा दे सकते हैं कि अभी कितने मामले जो हैं वो ट्राइब्यूनल्स में हैं, कितने लाख करोड़ रुपए देश के फंसे हुए हैं और क्या उसमें उसको स्पीड अप करने में क्या कुछ आप काम कर रहे हैं और कैसे उसको एक तरह से स्मूदन आउट स्मूदन आउट करेंगे इस पूरे प्रोसेस को?
देखिए, पास्ट में जो हमारे लॉ के कॉम्प्लेक्सिटी के हिसाब से, लॉ तो कॉम्प्लेक्स है ही, हम मान रहे हैं, पर्टिकुलरली इनकम tax लॉ इतना कॉम्प्लेक्स बन गया है, तो इनकम tax लॉ को सिंप्लीफिकेशन करने के लिए हमने एक कमेटी बिठाई हुई है, ईश्वर कमेटी, और ईश्वर कमेटी इसमें देख रही है।
जी। हम्म हम्म। हम्म। जी।
उनका प्रथम रिपोर्ट भी आ गया है, उसके रिपोर्ट के आधार पे भी हम कुछ मेजर्स ये बजट में भी अनाउंस करेंगे।
हम्म।
लेकिन अभी अगर मैं आपको आंकड़े बता दूं कि लिटिगेशन लिटिगेशन जो है सबसे बड़ी बेन है tax डिपार्टमेंट की।
जी। हम्म।
सीबीडीटी में इनकम tax में करीब 3.44 लाख केसेस है जो कि लिटिगेशन में है।
अच्छा।
उसमें से करीब तीन मतलब पौने तीन लाख केसेस तो कमिश्नर अपील के पास पेंडिंग है।
जी।
ट्रिब्यूनल में करीब सत्ताईस हज़ार केस है, हाई कोर्ट में उनतीस हज़ार केस है, सुप्रीम कोर्ट में करीब चार हज़ार सात सौ केस है। इस तरह का पेंडेंसी वहाँ पर है।
हम्म
और ये 3.44 लाख केसेस जो डायरेक्ट tax के है, उसमें से 67,000 61,000 केसेस ऐसे हैं जिसमें डिपार्टमेंट अपील में गया हुआ है, तो डिपार्टमेंट की तरफ से लिटिगेशन रेज हुआ है।
जी। हम्म। अच्छा, कि हमें चाहिए। हम्म हम्म।
और इनडायरेक्ट tax में yes 61,000, so about 18% of the cases are litigated by the department in higher forums.
सिक्सटी वन thousand. जी जी।
और in case of indirect tax करीब एक one point three six lakh cases है, जिसमें से करीब 25 परसेंट केस डिपार्टमेंट की तरफ से है और बाकी के केस एसएससी ने खुद डाले हुए हैं।
हम्म। हम्म
हमें प्रयत्न ये करना है कि डिपार्टमेंट की तरफ से जो केसेस है उसको भी रिड्यूस करें और जो एसएससी की तरफ से उसको भी रिड्यूस करने की कोशिश करें। हमने एक प्रयत्न किया रिसेंटली कि जो लिमिट थी उसको बढ़ा दिया। हमने ये कहा कि अगर ट्रिब्यूनल में जाना है तो मिनिमम 10 लाख की tax इफेक्ट हो तभी ट्रिब्यूनल में जाएंगे, वरना नहीं जाएंगे।
हम्म।
और हाई कोर्ट में जाना है तो मिनिमम 20 लैक्स की अगर tax की इफेक्ट है तो हम जाएंगे, वरना हम केस लिटिगेट नहीं करेंगे। उसके कारण जो डिपार्टमेंट की तरफ से जो अपीलें जानी है उसमें करीब करीब 50 परसेंट का रिडक्शन हो जाएगा, ये सिंगल मेजर लेने से।
ये जो बजट पूरा प्रोसेस है सर, थोड़ा सा हमें समझाएं, जो revenue साइड है उसका आप किस तरह से प्रिपरेशन कर रहे हैं, उसके बाद कुछ और सवाल हैं।
देखिए, ऐसा है कि हम सितंबर से ही शुरू करते हैं।
हम्म।
सबसे पहले जितने भी ट्रेड एसोसिएशन है, चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स है, इंडस्ट्री एसोसिएशन है, स्पेसिफिक इंटरेस्ट ग्रुप है, उनके साथ मैं एक अलग से मीटिंग करता हूँ, स्पेसिफिक पॉइंट्स उनसे लेता हूँ। उसके बाद जो है हम मिनिस्ट्रीज़ के साथ बैठक करते हैं, जैसे डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल है उनके साथ करते हैं, डीआईपीपी के साथ मीटिंग करते हैं, कॉमर्स मिनिस्ट्री के साथ मीटिंग करते हैं, उनकी तरफ से जितने भी tax के प्रपोजल्स है उसको भी हम देख लेते हैं।
हम्म।
उसके बाद फाइनेंस मिनिस्टर मीटिंग शुरू करते हैं, तो फाइनेंस मिनिस्टर के साथ भी बहुत सारे इंटरेस्ट ग्रुप का मीटिंग होता है, ट्रेड यूनियंस का होता है, एग्रीकल्चरिस्ट का होता है और सी आई आई, फिकी, एसोचैम, उनका सबका होता है।
जी,
उसके बाद ये सब जो भी पॉइंट आ जाते हैं हमारे पास इतने बड़े बड़े मेमोरेंडम्स आते हैं, वो सब के लिए हमारे यहाँ टीम बनी हुई होती है और वो टीम है उस सजेशंस को ब्रॉड शीट्स बन ब्रॉड शीट्स में कन्वर्ट करते हैं।
जी। हम्म। अच्छा।
एक ब्रॉड शीट ऐसा होता है कि जिसमें आपका किसका सजेशन है, मूल सजेशन क्या है, उसमें डिपार्टमेंट का क्या रिस्पॉन्स है और इसकी फैक्चुअल पोजीशन क्या है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
इस तरह का एक ब्रॉड शीट बनता है हर सजेशन का, एवरी सिंगल सजेशन का।
हम्म।
वो ब्रॉड शीट को फिर हम घंटे भर बैठ के पहले मेरे लेवल पे हम देखते हैं, मेरे लेवल से जो स्क्रीन होके डिसाइड होता है कि इतना ही हमको ऊपर ले जाना है, तो फिर फाइनेंस मिनिस्टर के लेवल पे बैठते एंड फाइनली हम प्रधानमंत्री जी के पास भी बैठ के फिर उसमें से हम डिसाइड करते हैं कि इसमें से कितने सजेशन को फाइनली हमको एक्सेप्ट करना है।
हम्म। हम्म। सर, अंतिम सवाल इस कार्यक्रम में आपसे ये समझना चाहेंगे, जीएसटी को लेकर के सभी लोग ये समझना या जानना चाह रहे हैं कि अभी वर्तमान स्थिति है क्या और क्या बजट में हम इसकी कुछ उम्मीद देख सकते हैं, और अगर आप कुछ इस साल के बजट की जो कुछ उम्मीदें हैं आप हमें बता पाएँ तो।
देखिए, जीएसटी का जहाँ तक सवाल है, वहीवटी मतलब एडमिनिस्ट्रेटिवली वी आर रेडी, उसके लिए हमारी प्रशासनिक रूप से हमारी पूरी तैयारी है। अब सवाल है वो सेशन के अंदर लाया जाएगा या नहीं, पास होगा या नहीं, वो एक अलग सवाल है, वो डिसाइड होगा जैसे ही बजट सेशन शुरू होगा। जहाँ तक बजट में से revenue डिपार्टमेंट की तरफ से उम्मीद का सवाल है, हम इस बजट में tax को रैशनलाइज करने की, सिंप्लीफाई करने की ज़रूर कोशिश करेंगे।
हम्म।
कुछ एफर्ट्स हम करेंगे making India, make in India के मिशन को सफल बनाने के लिए कुछ tax के चेंजेस करके।
हम्म।
हम लिटिगेशन को कम करने की कोशिश भी करेंगे इस बजट के माध्यम से। एम्प्लॉयमेंट और ग्रोथ रेट में बढ़ावा कैसे हो, उसके लिए भी हमारा प्रयत्न रहेगा कि ये बजट को हम कैसे इंस्ट्रूमेंट बना के ये सब चीज़ में बढ़ावा कर सकते हैं।
हम्म। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर अढ़िया इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। तो बड़ी बात तो यह है कि ये जो आने वाला बजट है वो मेक इन इंडिया बजट होगा। इस बात की कोशिश की जाएगी कि जो tax स्ट्रक्चर है उसको और भी ज़्यादा सिंप्लीफाई किया जाए और सबसे बड़ी बात कि ग्रोथ के साथ साथ रोजगार को बढ़ावा दिया जाए, जो शायद इस बजट का सबसे बड़ा फोकस होने जा रहा है। फिलहाल इस कार्यक्रम में सिर्फ इतना ही, दीजिए इजाज़त, नमस्कार।